क्या होती है जॉइंट विल? बनाना चाहिए ऐसे कपल्स को जिनके जॉइंट property है?
तो जॉइंट विल एक ऐसी will है जो एक से ज़्यादा व्यक्ति एक ही डॉक्यूमेंट में अपनी will बनाता है, वसीयत लिखता है, राइट। ये एक हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है इसमें ये खाली अपनी जॉइंट property को आगे दें, ये अपनी अपनी property को भी दे सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो मैं अपनी वाइफ के साथ कुछ property जॉइंटली ओन करता हूँ, कुछ property मेरी वाइफ की अपनी पर्सनल है, कुछ property ऐसी है जो मेरी है। हम दोनों ने जॉइंट विल बनाई, उसमें ये सारी प्रॉपर्टीज हमने डाल दी, जो जॉइंटली ओन्ड है उसको भी, जो मेरी अपनी है वो भी, और जो मेरी वाइफ की अपनी है वो भी। और हमने इसको म्यूचुअल भी बना सकते हैं अलग। म्यूचुअल का मतलब क्या है? मिरर, एक दूसरे को दे, रेसिप्रोकल, कि एक दूसरे को दे सकते हैं।
हम्म
हम कह सकते हैं कि मेरे बाद हम में से जो भी सर्वाइव करा उसकी ये सारी property है, और हम दोनों के बाद हमारे बच्चों में इस तरीके से डिवाइड कर दी जाए। ये हो गई रेसिप्रोकल। तो रेसिप्रोकल एक अलग चीज़ है, म्यूचुअल अलग चीज़ है, जॉइंट अलग है। जॉइंट मतलब साथ मिलके, म्यूचुअल मतलब एक दूसरे को, राइट। तो जॉइंट विल होती है, म्यूचुअल विल होती है, और जॉइंट म्यूचुअल भी होती है, जो सबसे कॉमन है कि म्यूचुअल भी है और जॉइंट भी।
ओके, सो जॉइंट और म्यूचुअल विल ये दोनों अलग अलग होती हैं, राइट? तो इनमें डिफरेंस क्या होता है? जॉइंट, म्यूचुअल और रेसिप्रोकल आपने कहा, तीन विल्स का जिक्र किया।
नहीं तो, तो अगर एक ही कागज में, एक ही डॉक्यूमेंट में एक से ज़्यादा व्यक्ति विल बना रहे हैं तो वो जॉइंट विल। म्यूचुअल मतलब रेसिप्रोकल, एक दूसरे को दे रहे हैं। पर ये ज-, ये हो सकता है कि अलग-अलग विल बनाए, मैंने अपनी विल अलग बनाई, मेरी वाइफ ने अपनी विल अलग बनाई, पर दोनों ने एक दूसरे को दिया और उसके बाद लिखा कि हम दोनों के बाद जो हम में से जो जिसकी भी डेथ हो गई, दूसरी property, अ, सर्वाइवर को मिली और सर्वाइवर के बाद इस पे चली गई। अब इस म्यूचुअल विल में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि जैसी सपोज मेरी डेथ पहले हो गई, वो मेरी सारी property मेरी वाइफ पे चली गई। अब वाइफ के पास पावर है कि वो अपनी विल बदल दे, क्योंकि अब मेरी, मेरी property प्लस उनकी property किसकी property हो गई, वो उनकी property हो गई। अब उनके पास पावर है ये विल बदल दे, तो हो सकता है जो हमने ओरिजिनली डिसाइड करा कि मैं अपने बड़े लड़के को सेवेंटी परसेंट दूंगा, छोटे को थर्टी परसेंट दूंगा, अब उनके, उनके इक्वेशंस चेंज हो गई लाइफ में, अब वो उल्टा कर देते हैं, थर्टी सेवेंटी कर देते हैं। अब इस पर मेरा कोई जोर नहीं है। पर अगर मैंने जॉइंट विल बनाई और उसमें रेसिप्रोकल देकर कहा कि हम दोनों के बाद ये होगा, तो जो सर्वाइवर है उसके पास पावर ख़त्म हो जाती है विल को चेंज करने की। क्या ये एक अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है, डिपेंड करता है।
मुझे तो नहीं लगता अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर आपने जॉइंट विल बनाई है और आपके जीवन साथी के साथ आपने मिलकर वो property जोड़ी है तो उनकी मर्जी भी तो होनी चाहिए उसमें।
नहीं, वो तो मर्जी हमने पहले दोनों ने डिसाइड करी।
लेकिन मर्जी बदल भी सकती है, आप खुद कहते हैं हम विल बदल सकते हैं।
अब, अब मर्ज, अब मर्जी बदलना अच्छा है या बुरा, ये बहुत सिचुएशनल है। अब मैं आपको कुछ सिचुएशन देता हूँ जहाँ पे ये अच्छा है।
हम्म।
अच्छा क्या है कि मेरी डेथ के बाद मेरे स्पाउस ने रीमैरी किया, अब उनके कुछ ऐसे बच्चे हो गए जो मेरे बच्चे नहीं हैं, अब वो चाह कर भी उन बच्चों को मेरी property नहीं दे पाएंगे। तो ये बात तो अच्छी है कि हमारे बच्चों को चाहिए। बुरा क्या है? बुरा क्या है? बुरा ये है कि बच्चों को इसमें एश्योर्ड इनहेरिटेंस हो जाती है। उन्हें पता है कि हमारे माँ बाप के पास अब पावर ही नहीं है will बदलने की, तो क्या वो माँ बाप का उतना ध्यान रखेंगे, क्योंकि अब तो हमारे पे आनी है, ये कुछ कर ही नहीं सकते। दूसरी प्रॉब्लम क्या है जो मैं आज बहुत ज़्यादा देखता हूँ कि हम दोनों बूढ़े हो गए, राइट, और एक ऐसी सिचुएशन में आ गए कि हम अपने किसी बच्चे पे फिजिकली डिपेंडेंट हो गए, राइट, शारीरिक रूप से असमर्थ हो गए, उन्होंने वो हमारी अब दो बच्चों में से एक बच्चा हमारी केयर कर रहा है, हम उसके साथ रह रहे हैं।
हम्म।
अब उस बच्चे को पता है कि मैं अपनी will बदल सकता हूँ, तो वो क्या करेगा, मुझको धीरे धीरे फोर्स करेगा कि मैं आपकी सब कर रहा हूँ, दूसरा तो कुछ ध्यान नहीं दे रहा, अब ये सारी जो जायदाद है मेरे नाम कर दो।
हम्म हम्म।
मैं ऐसी सिचुएशन में हो चाह कर भी नहीं हूँ कि मैं मना कर दूँ, और करता हूँ चेंज, करता हूँ चेंज तो क्या होगा, मेरा उस जो दूसरा बच्चा है उससे मेरे रिलेशन ख़राब हो जाएंगे। तो अगर ऐसी स्थिति में आप अपने पार्टनर को नहीं छोड़ना चाहते कि उनको ब्लैकमेल करा जाए आपकी डेथ के बाद कि will बदलो, तो joint will without the right to change it after your death is a better option than giving them right to change it, right. तो मतलब बहुत सोच समझ के फैसला लेना चाहिए कि मेरी लाइफ में क्या पॉसिबिलिटी है, इन दोनों में से ज़्यादा रिस्क किस चीज़ का है, और उस पर डिपेंड करके आप डिसाइड करें कि जॉइंट बनानी है, म्यूचुअल बनानी है, जॉइंट और म्यूचुअल साथ साथ बनानी है, whatever you want.
हम्म Okay, सो मैं यही पूछना चाह रही थी, एक हमारे पास एक क्वेश्चन भी आया है कि पिछली शादी, अगर मान लीजिए कि किसी ने रीमैरिज किया है और पिछली शादी से बच्चे हैं, तो उनको ट्रांसफ़र अगर आप चाहते हैं कि सारे ही बच्चों में इक्वली हो, आपके जो रीमैरिज की पहली शादी से जो बच्चे थे, अब दूसरी शादी से जो बच्चे हैं, उनमें सब में बराबर से बटे, तो फिर जॉइंट विल बहुत अहम रोल प्ले करेगा।
जॉइंट will ही अहम रोल करेगा, क्योंकि अगर उस पेरेंट की डेथ हो गई जिसके वो बच्चे हैं और दूसरे पेरेंट के पास चली गई वेल्थ जिसके बच्चे नहीं हैं, तो तो पक्का बदलने के चांसेस हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ऐसे में जॉइंट विल बेटर है, जिसमें मैं कहता हूँ कि हम दोनों ने डिसाइड करा ये हम एक दूसरे को देंगे। एक दूसरे को देना वो ज़रूरी है, ये अच्छा रहता है, क्योंकि अल्टीमेटली वेल्थ तो हम दोनों की है, राइट। पर उसके बाद आप बाउंड करें अपने पार्टनर को कि आप हम दोनों के बाद ये ऐसी ही जाएगी और आपके पास पावर नहीं है कि इसे चेंज करो। इसमें एक वर्ड यूज़ करते हैं लॉ में, इम्प्लाइड ट्रस्ट। जब मैंने will बनाई, मैंने और मेरे पार्टनर ने, हम दोनों ने एक दूसरे पर विश्वास करा, और विश्वास किस चीज़ का करा कि हम दोनों के बाद ये होगा। अब एक की डेथ के बाद लॉ कहता है कि आप दूसरे का विश्वास तोड़ नहीं सकते, तो ये ट्रस्ट है, राइट। तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आपकी जॉइंट प्रॉपर्टीज़ हैं, अगर आपकी जॉइंट प्रॉपर्टीज़ नहीं भी हैं, आपने, क्योंकि मैरिज के बाद जितनी प्रॉपर्टीज़ आपने क्रिएट करी हैं बेसिकली एक दूसरे का साथ दे के करी हैं, चाहे वो मेरे नाम हो चाहे मेरे स्पाउस के नाम हो, तो उनकी जो डिसबर्समेंट है मेरी डेथ के बाद वो हम दोनों की मर्जी से हो, साझा मर्जी से हो, किसी एक की मर्जी ना चले।
हम्म।